धर्म योद्धा Vishnu Avatar Kalki. अध्याय चौदह। Kalki की ठुड्डी से पसीने की बूंदें टपकने लगीं, जैसे ही वह सरपंच के घर की ओर बढ़ा। बाहर अस्तबल में उसे दो हट्टे-कट्टे आदमी दिखाई दिए, जो देर रात को झपकी ले रहे थे। Kalki ने दो घोड़ों का सामना किया, जो अजनबियों को देखकर तुरंत हिनहिनाने लगे। Kalki ने उन्हें चुप करा दिया और लक्ष्मी की मदद से वह दोनों घोड़ों को एक तरफ खींचने में सफल रहा। गांव का सरपंच ही एकमात्र ऐसा व्यक्ति था जो इतना धनी था कि उसके पास घोड़े थे। बैलों की तुलना में घोड़े तेज थे, खासकर मौजूदा परिस्थितियों में। Kalki एक घोड़े पर चढ़ गया, जबकि लक्ष्मी दूसरे पर बैठ गया। लक्ष्मी के विपरीत उसे घोड़ों के बारे में बहुत कम जानकारी थी और उसे अपने नियंत्रण में लाने में उसे समय लगा। लगाम का उपयोग करें और इसे नियंत्रित करने के लिए इसे अपनी ओर खींचें और फिर धीरे धीरे उस दिशा में धकेलें जहां आप जाना चाहते हैं, उसने फुसफुसाया। Kalki ने सिर हिलाया। उसे सरपंच से चोरी करने का विचार पसंद नहीं आया, जो अब एक समाचार प्रचारक के साथ बैठक में व्यस्त था, इन अज्ञात म्लेच्छों के खिलाफ अगली कार्य योजना पर चर्चा कर रहा था। जब वह बाहुबलियों से दूर निकल गया तो उसने लक्ष्मी से कहा कि वह बैठक के पास जाए, ताकि वह सुन सके कि वास्तव में क्या हो रहा है। दूर से वह लोगों के एक विशाल समूह को देख सकता था, जिसमें ज्यादातर पुरुष थे, जो सरपंच के चारों ओर खड़े थे, आपस में झगड़ रहे थे और बड़बड़ा रहे थे। Kalki ने जंगल में खुद को छिपा लिया था ताकि वह सरपंच की आंखों में न आए, अन्यथा उसे पता चल जाता कि उसका घोड़ा एक डेयरी किसान के बेटे द्वारा ले जाया जा रहा है। हमें चले जाना चाहिए, लक्ष्मी की आवाज पीछे से आई। चुप, Kalki की उंगली उसके होठों पर फिर गई। Kalki ने जोरदार चिल्लाहट सुनी। हम अपनी जान जोखिम में नहीं डालेंगे। चलो सेना मंगवाने के लिए निकटतम शहर को एक पत्र भेजते हैं। कोई भी हमें सेना नहीं देगा। मैंने सुना है कि इस गांव में जीवन कठिन होने वाला है। हमें खुद जांच करनी चाहिए। कोई भी हमारी परवाह नहीं करता। लगातार शिकायतें आती रहीं। एक ने तो यह कहने की हिम्मत भी की कि शायद यह म्लेच्छ नहीं, बल्कि स्वयं विष्णु थे। वह यहां से भागकर आया होगा। उसे बचाने का कोई फायदा नहीं, शायद वह पहले ही मर चुका है।
नहीं, वह नहीं है, Kalki ने खुद को आश्वस्त किया। उसने डाकुओं के बारे में सब कुछ जान लिया था। वे व्यक्ति को तब तक अपने पास रखते थे जब तक वह उनके लिए साधन संपन्न न हो जाए, या कम से कम यही उसे गुरुकुल में युद्ध कक्षाओं के दौरान सिखाया गया था। स्वास्थ्य अध्ययन, खाना पकाने और कृषि कक्षाओं की तुलना में ये कक्षाएं कम संख्या में थीं, लेकिन सबसे दिलचस्प थीं। वह अर्जन के साथ उन कुछ लोगों में से एक था जो गुरुकुल गए थे, एक अलग मंदिर जिसमें देश भर से छात्र आते थे, उन्हें खाना खिलाया जाता था और पढ़ाया जाता था। Kalki को शुरू में जाने के लिए मजबूर किया गया था, लेकिन वह समझ गया था कि विष्णु उसे क्यों पढ़ना चाहते थे। विपत्ति से बचने के लिए ज्ञान होना चाहिए। उस ज्ञान के कारण अब उसे अपने शत्रु के बारे में पता चल गया था। Kalki ने घोड़े को आगे बढ़ाया और पहाड़ी पर चढ़ गया। उसका लबादा जंगल की टहनियों से टकरा रहा था। जब वह मैदान से बाहर आया तो खुरों की आवाज नीरस हो गई थी। पत्तों के रौंदने से उसे कोई परेशानी नहीं हुई। तरह तरह के फूलों की खुशबू ने रात को खुशनुमा बना दिया था। तुम्हें हथियारों की क्या जरूरत है? तुम उन्हें अकेले ही हरा सकते हो। तुम मेरी ताकत को ज्यादा आंकते हो। अगर एक डाकू होता तो मैं वही करता जो तुमने कहा, लेकिन बहुत सारे हैं। हिंसा के मामले में इंसान मगरमच्छ से भी बदतर हैं। ठीक है, तुम कितने उधार लेने की योजना बना रहे हो? बाला ने कहा कि वह हमारी मदद के लिए सराय से पांच और लोगों को इकट्ठा कर सकता है ताकि हमारे पास जरूरत से ज्यादा हो। और तुम्हारा क्या? मैं मैं जाऊं? तुम नहीं चाहती? नहीं, बस मैंने कभी नहीं सोचा कि तुम सोचती हो कि लड़कियों को लड़ने की अनुमति है। Kalki ने अपनी आंखें सिकोड़ ली। क्यों नहीं? अगर लड़के लड़ते हैं तो लड़कियां क्यों नहीं? जब उसने अपना समय लिया तो वह रुक गया। तो तुम लूट का एक बड़ा हिस्सा वापस लेने की योजना बना रही हो? शायद, Kalki ने सिर हिलाया। लेकिन Kalki को लड़ाई के दौरान हथियारों का इस्तेमाल करने में डर लग रहा था। कभी कभी मुझे अफसोस होता है कि इस गांव की सुरक्षा बहुत अच्छी तरह से नहीं की गई है। अचानक लड़ाई की स्थिति में कोई कैसे बचेगा? उसने रुककर अपने ही सवाल का जवाब दिया। वे नहीं बचेंगे। वे बाहर की दुनिया को देखने के लिए बहुत अलग थलग हैं, यह जानने के लिए बहुत भोले हैं कि हम अप्रत्याशित और कठिन समय में जी रहे हैं।
Kalki को सहमत होना पड़ा। जैसे जैसे वह आगे बढ़ता गया, अपनी यात्रा की खामोशी और एक रास्ता से घिरा हुआ, उसका दिमाग तेजी से संभावनाओं पर काम कर रहा था, हालांकि उसका दिल डूबा हुआ था। वह हमेशा अपने पिता को इस गांव में फंसाने के लिए दोषी ठहराता था, लेकिन अब वह खतरे के रास्ते पर था और Kalki को दोषी महसूस हो रहा था। वह डरता नहीं था क्योंकि वह जानता था कि उसके पिता चतुर हैं, लेकिन वह इस बात के लिए दोषी महसूस कर रहा था कि वह हमेशा उसके बारे में बुरी बातें कहता रहा। यह डूबता हुआ एहसास था जो उसे दर्द के शून्य में फंसा रहा था। उसे आखिरी बार ऐसा तब महसूस हुआ था जब अर्जन ने गलत जामुन खा लिए थे और बीमार पड़ गया था। Kalki ने उसकी देखभाल करने के लिए हर संभव कोशिश की। हर दिन अर्जन को चिकित्सीय मालिश और औषधियों के लिए जादूगर के पास ले जाता था। वह अपने पिता पर इसलिए गुस्सा था क्योंकि वह अपनी ताकत के पीछे छिपे सवालों के जवाब नहीं जानता था। वह तब भी गुस्सा था जब उसके भाई अर्जन को गंभीर, अध्ययनशील और बेहतर माना जाता था। वह हंसी का पात्र था। इन सभी बातों ने उसे विष्णु पर गुस्सा दिलाया, लेकिन इससे वह दुखी भी हुआ। अब उसे किसी भी चीज से ज्यादा उसकी याद आती थी और वह उसकी सुरक्षित वापसी से ज्यादा कुछ नहीं चाहता था। क्या तुम ठीक हो? लक्ष्मी ने धीरे से पूछा। उसने आगे की सड़क पर देखा। यह खाली थी और दूर दूर तक जमीन आसमान से मिल रही थी, जिसके दोनों ओर जंगल एक बिंदु पर मिलते हुए लग रहे थे। नहीं, नहीं, मैं ठीक नहीं हूं।